आज मैं बात करने वाला हूँ बहुत ही बेतरीन प्लान के विशे में जैसा कि आप स्क्रीन पर देखा होगा हमारा थमनेल भी देखा होगा हमारे सब्सक्राइबर थे उन्होंने मुझे कल कमेंट किया था सर मुझे 30 ग्रॉस 20 का प्लान चाहिए मैंने अभी परसों ही साय थे 30 25 का क्रेड किया था लेकिन एक हमारे सब्सक्राइबर उनकी डिमांड थी कि 30 भाई 20 में हाउस प्लान चाहिए और लो कोस्ट और बेतरी इंसा मॉडल उन्हीं के कहने पर मॉडल को मैंने डेजाइन किया है आप यह मॉडल देख पा रहोंगे हाला कि यह मॉडल का साइज चो प्रॉब्म से बलते हैं, लेकिन मैंने जो प्लान क्रेट किया है इसको आज हम डिसकर्ष करेंगे बारी बारी से इसका मैंने ग्राउन फूर ही बस आपको एक पहीं आइडिया लगेगा कि ऐसा भी घर बढ़े सकता है या आपको पेड़ सर्विस का इस्तमाल कर सकते हैं नमबर हमारा आपको डिस्क्रिप्सन में मिलेगा वाट्सप नमबर है आप मुझे कॉंट्टिक्ट करें और वहां पर मैं आपसे बात करूँगा आपकी requirement को समझ कर आपका house create करूँगा लेकिन वहां पर आपको 50% payment advance देना होता है लेकिन payment तब ही दें जब आपकी हमसे बात हो जाया नहीं था आप किसी अन्यवेक्ति को payment बिलकुल ना करें तो चलो जो आज का model है उसे हम discuss कर लेते हैं तो यह पू का और बीच में glasses का यूज किया है और यह दोस्तों डिजाइनिंग का पार्ट आप जो राउंड कलर के रेलिंग देख रहे हैं और यह वगरा देख जिसरफ डिजाइनिंग का परफश्य करेड किया हलाकि और इसका कोई लिए ना देना नहीं है क्योंकि अगर आपको घर थ यह और यहां से स्टेर्स है जिससे आप उपर जाएंगे और यह एक मैने विंडव दिया है और यह डिजाइनिंग का पार्ट जो आप ग्रिüber कर देख रहे हैं और यहां भी ने दोर दिया है मने बात करता हूं आप यहाँ से दो जगह से इंट्री कर सकते हैं निकmiyorum left उरी स्जाकों और रहे हैं एक बस में पुरूर दी है यह प्रॉर देया है यह लगबग दोस्तों यह लगबग आपका 14 फिट का जगह है यहाँ से यहाँ तक क्योंकि टोटल 20 फिट था जिसमें मैंने साथ से पीछे के बात करूँ अगर आप जैसे इंट्री करते हैं में इंडोर से तो साथ से प्लेट आपको यह गेश्ट रूम मिल जाता है अगरश जैसे इंटरी करते हैं मैंने ग्राउ्ट फोट पर कीरेड़ किया है जब आप इसी ऊपर बनाएंगे तब मैं और भी रूम यहाँ पर बताऊँगा तो यहाँ पर तो यह एगी बैट रूम है जिसके लिए विंडो दिये विंट लेशन के लिए और यहां से आप just entry करते हैं तो आप आजाते हैं hall में अपने और यहां से आप door अपना guest room में आज bedroom में आप entry कर पाएंगे side में आपका kitchen है जिसके लिए door और window ventilation का proper ख्यार लखा गया है और हम बात करें हाँ पर इस hall में भी आप sofa वगर अपने guest room as a guest room यूज कर सकते हैं क्योंकि बड़ा सा hall होगा और आपको सबसे last में आपका stairs दिया है जिससे आप उपर जाएंगे सबसे last में stairs दिया है उसी के just नीचे late and bath मैंने command किया है नीचे के लिए अब हम मात करते हैं जो car parking का space था वहीं से आपको मैंने एक window दे दिया है ventilation का इसे आप उपर रखना पड़ेगा क्योंकि लेट बात आपने design कर दिया है इस लिए इस window को उपर रखना पड़ेगा आपको और इसी car parking की जगह से जो आपका ये बार अंदर टैप का बना इससे आप बालकनी टैप का बना इससे आप अंदर भी जा सकते है अपने बैट डूम में ये देखी गए इस door की माद्यम से तो ये पुरा ground floor हो गया ये planning आपको जैसी भी लगी हो हमें comment या like करके जरूर अपरा support जरूर दिया करें दोस्तों तो ये अगर हम बात करें इस plan की दिए इसका ground floor हो गया अब हम last floor की बात करते हैं तो last floor पर तो कुछ भी देजाएं नहीं बात करें फ्रेंट की तो ये बीज में ग्लासेज दिया है ग्लास का रेलिंग दिया है यहाँ पर इटो का ब्रिक्स का दिया है और ये थोड़ा डिजाइनिंग वगयरा कर दिया है तो ये पूरा model समझ लें 20 क्रॉस 30 क्रॉस 20 का model था वित कार पार्किंग आपको जैसा भी लगा हो हमें कमेंट करके बताएं सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों जरू कर लें और मैं आपसे अनॉंश्मेंट फिर से करना चाहूंगा आप हमें पेर सर्विस के इस्तवाल कर सकते हैं नमबर आपको डिस्क्रिप्स में मिलेगा वाट्सवाइब नमबर है कांटेक् दिखाने के बाद मैं आपको दिखा पाँ तो उसमें मेरा टाइम बेश्ट होता है इसलिए मैं 50% पेमेंट लेता हूं और बहुत से लोगों के मन में यह का निफूजन होता है कि मुझे साहथ पशंद ना आया तो मेरा 50% पेमेंट जो मैंने पे किया है वो चला जाएगा त जब तक आपको पशंद नहीं आए था तब तक मैं चेंज करता हूं 2D मॉडल तभी कनफर्म करता हूं जब आप अपने तरफ से हां बोलते हैं तभी मैं कनफर्म करके उसे आंगे प्रोशीड करता हूं और 3D मॉडल को करता हूं तो आप बिल्कुल ऐसा कन्फूजन ना करके बता सकते हैं जिससे मैं उस मॉडल को ग्रेड कर सकता हूं थैंक्स वाचिंग